हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं Achivementinall, मैं हूं आपके साथ नम्रता। अभी तो मैं अस्पताल के लिए निकल रही हूँ dear, लेकिन जो ब्लॉग चैनल के जो भी सब्सक्राइबर हैं वो लोग पूछ रहे थे कि मैम आपका क्यों नहीं ब्लॉग आ रहा है, दस दिन से कोई भी ब्लॉग नहीं आ रहा था। तो आप लोगों को पता है क्योंकि कई ऐसे लोग हैं जो एजुकेशनल चैनल से आए हैं, तो वैसे लोग जो एजुकेशनल चैनल से आकर मुझे देख रहे हैं, फीमेल हैं, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, काफ़ी मन लगने वाला है। और मैं इस चैनल पर सारे वीडियो इस तरह का डालती हूँ जिससे कि आपका मन खुश हो जाए, बिल्कुल नेचुरल डालती हूँ, खुश होना ही होना है और आपको पता चल जाएगा क्या क्या गुण मेरे अंदर, मैं सब कुछ इस पर क्लियर दिखाती हूँ, आप लोगों को पता है। और कई लोग इसमें मेरे ऐसे मित्र बन गए हैं जिनको मैं कह नहीं पाई हूँ, जैसे कि सुलोचना, जैसे कि ज्योति, इन लोगों को मैं दिल से मानती हूँ बहुत ज़्यादा ही, मतलब और भी दो चार नाम है मुझे याद नहीं है, थोड़ा अभी मैं टेंशन में हूँ, मैं अभी अस्पताल निकल रही हूँ। लेकिन dear जो इस चैनल के सब्सक्राइबर हैं उनके उनके लिए भी मैं ये कह रही हूँ कि मुझे इस तरह का वीडियो आज नहीं डालना था, मैं कोई भी दुखी वाला वीडियो नहीं डालती हूँ, लेकिन चूँकि मैंने एजुकेशनल चैनल पर कहा है कि मैं कहाँ परेशान थी इस आठ दस दिन में, और आप लोगों का भी ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा कि मैं कहाँ परेशान थी, क्यों नहीं मेरा वीडियो आ रहा था। तो आगे आप लोग देख लीजिए मैं कहाँ परेशान थी। तो चलिए आपसे अगले ब्लॉग में मिलेंगे और बिल्कुल खुशहाल और बिल्कुल खुशी वाला वीडियो लेकर मिलेंगे, जिस तरह हम लोग मिलते आए थे मिलते रहेंगे इसी तरह। और जो एजुकेशनल वाले आ, कोई भी सब्सक्राइबर मेरे भाई बंधु बहन जो भी हैं, उम्मीद करते हैं आपको मेरा ये वीडियो देखकर समझ में आएगा मैं किस परेशानी में थी। चलिए मिलती हूँ मैं आपसे आगे। देखिए ये पटना का रूबन मेमोरियल हॉस्पिटल है और कोई यहाँ पर वीडियो वगैरह बना बनाना अलाउ नहीं है, लेकिन यहाँ पर जो मैं बैठी हुई थी तो यहाँ पर मैंने कमेंट पढ़ा, तो यहीं पर कमेंट पढ़ के मुझे ऐसा लगा कि कुछ लोगों को लग रहा है कि मैं आंदोलन के बाद क्यों नहीं आ रही हूँ, वीडियो क्यों नहीं डाल रही हूँ, तो मुझे पुलिस ने गिरफ़्तार कर लिया। तो भाई मेरे देखो मैं कहाँ थी, और किसी के भी साथ कोई भी वक्त आ सकता है। और मैं बता दूं आप लोगों को कि ऐसा बिल्कुल मत सोचिए कि कोई भी सिकंदर है, समय और परिस्थिति इंसान को कहीं भी पहुंचा सकता है। हालांकि कोई बहुत बड़ी बात नहीं थी, कोई बड़ा इशू नहीं था, अधिक प्रॉब्लम नहीं था, लेकिन कुछ तो था जो कि हम लोग अस्पताल आए थे। तो मैंने अस्पताल में परमिशन लिया कि मैं दो मिनट का क्लिप शूट कर सकती हूँ, मैं यूट्यूबर हूँ, मैंने सब कुछ बताया। उन्होंने कहा, सिस्टर ने कहा हाँ मैम बिल्कुल बिल्कुल आप कर सकती हैं। तो चूँकि आप लोगों को पता है पारस बदनाम हो चुका है, तो ये सोचकर भी सिस्टर ने कहा कि आपके थ्रू ये पता चलेगा कि यहाँ का क्या व्यवस्था है। तो मैं बता दूँ वहाँ का व्यवस्था बिल्कुल अच्छा था। और यहाँ मैं अभी सड़क का दिखा रही हूँ, जो वाइट शर्ट में है मेरा भाई है, और ये अभी केतारी का जूस पी रहा है, यानी केतारी का रस आप कह सकते हैं। और यहाँ पर कुछ ज़्यादा व्यवस्था था नहीं हॉस्पिटल के बाहर। मैं इधर सामने में सीढ़ी पर बैठी हूँ क्योंकि लगातार रात भर मैं वहाँ बैठी थी तो अजीब सा मन लग रहा था। तो जब मेरी मम्मी वहाँ आ गई तो मैं भाई के साथ बाहर निकली हूँ और यहाँ पर बस हल्का फुल्का चीज़ मिल रहा था, जैसे कि भूंजा मिल रहा था, केसा केतारी का जूस मिल रहा था, चाय मिल रहा था। सामने में होटल वगैरह अच्छा है लेकिन कुछ बन नहीं रहा था वहाँ पे उस समय कोरोना को लेकर के। और ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, ये रूबन मेमोरियल हॉस्पिटल है, मैं सामने में बैठी हुई हूँ। तो यहाँ पे आप लोग जो पटना के हैं आप लोगों को पता ही होगा, ये सब मैं नहीं शेयर करना चाह रही थी, लेकिन मैंने पहले पहले ही बता दिया था कि चूँकि लोगों को विश्वास दिलाने के लिए कुछ प्रूफ देना होता है, इसीलिए अब देखिए यहाँ पे मैं अगले दिन का आपको बता रही हूँ, अगले दिन ही ये डिस्चार्ज हो चुके थे वहाँ से। तो अब इनको ये चूँकि फ़र्स्ट फ्लोर पे ऑपरेशन हुआ था, थर्ड फ्लोर पे शिफ्ट किया गया था और यहाँ से अब इनको नीचे ले जाया जा रहा है। तो अस्पताल तो वाकई अच्छा था और इसी में मैं थोड़ा सा व्यस्त थी क्योंकि परेशानी उनतीस तारीख तक जो मैं गई थी उसमें कोई परेशानी नहीं था। परेशानी उनतीस तारीख की रात से शुरू हुई, तीस को डॉक्टर के पास लेकर गई और फिर तीस को ही अल्ट्रासाउंड वगैरह सारा चीज़ हुआ। एक को एडमिट किया गया, दो को ऑपरेशन हुआ। ये देखिए मेरा भाई है, फाइल लेके जा रहा है और चूँकि रात भर सारे लोग जगे हैं बारी बारी से तो ये सो रहा है। लेकिन अभी फ़िलहाल अच्छा लग रहा था थोड़ा सा क्योंकि चौबीस घंटे में कहा गया था पेशेंट की स्थिति को देखकर डिस्चार्ज किया जाता है, तो हम लोगों को सुकून मिल रहा था क्योंकि उनको चौबीस घंटे में डिस्चार्ज कर दिया गया था। और फ्राइडे था उस दिन मेरा, मैंने कुछ भी नहीं खाया पिया था, बस बिना नींबू का केतारी का जूस पी के। और दो तारीख को तो आपको पता है कि दो तारीख को ऑपरेशन हुआ, चार तारीख को मैं घर आई, पाँच तारीख को आपको मैंने एजुकेशनल चैनल पे वीडियो दिया है, छः तारीख को दिया है, सात को नहीं दिया है। तो पता नहीं क्यों लोग क्यों नहीं स्थिति समझते हैं, नाना प्रकार के बात बोलते हैं। तो खैर कोई बात नहीं, अब मुझे लगता है उन लोगों का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। और ये मेरा भाई है। और यहाँ पर देखिए अब चूँकि अभी जो ओला को बुक किया है वो अभी तक आया नहीं था, तो हम लोगों को भूख लगी थी, संडे था इस दिन चार तारीख को, तो यहाँ पर सामने में भूंजा मिल रहा था। तो यहाँ ये देखेंगे बालू में जो भूंजा बनाया जाता है, तो यहाँ पर मैं भूंजा लेने आ गई। तो ये भूंजा और चटनी यही खाया था क्योंकि बार बार ओला कैंसिल भी हो जा रहा था। हालांकि मेरे घर से ज़्यादा दूर नहीं है, लेकिन फिर भी अस्पताल के आसपास का स्थिति थोड़ा सा ख़राब ही रहता है। और उसके बाद मैंने कोई भी क्लिप शेयर नहीं किया। मैं सोच रही थी कि ठीक होने के बाद ही मैं सारा चीज़ शेयर करूँगी, क्योंकि मैं ये सब चीज़ शेयर करना चाहती ही नहीं हूँ। और यहाँ पर देखेंगे गाड़ी आ गई है और यहाँ पर इनको बैठाया जा रहा है। कुछ लोग इनसे अस्पताल में भी मिलने आए थे, बहुत लोग आए थे। तो अब यहाँ से हम लोग घर चलेंगे। ये पल हम लोगों के लिए बहुत अच्छा था क्योंकि बहुत हम लोग डरे हुए थे, इसीलिए नहीं आ रहा था। और जानते हैं हम लोग इस, मैं इसीलिए नहीं शेयर करना चाहती थी कि कभी भविष्य में देखूंगी तो ये पल तकलीफ़ देगा, लेकिन इतना परेशान हो गई मैं आप लोगों के कमेंट्स से, जो एजुकेशनल चैनल के सब्सक्राइबर हैं उनके कमेंट्स से, कुछ लोगों के कारण जो कि मुझे ये।
शेयर करना पड़ा। और अब तो खैर लगातार क्लिप आते ही रहेंगे। अभी तो मेरी मम्मी लोग भी आई हैं, लेकिन उन लोगों का भी मैं शूट नहीं कर पा रही हूँ, लेकिन अब अच्छा लग रहा है थोड़ा सा क्योंकि आ, ये अब ठीक होने होने को हैं मतलब कि ठीक हो ही गए हैं। यहाँ पर ये मैं हूँ मैं भी इसी तरह रात भर जगी हुई थी, यहाँ पे रुकना पड़ा था और अब हम लोग यहाँ से घर के लिए निकलेंगे। तो चलिए उम्मीद करते हैं आप लोगों को समझ में आया होगा और अगले वीडियो में मिलेंगे एक अच्छे से क्लिप को लेकर। Bye bye dear, bye bye, love you.